Namaskar doston, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो video है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि फ्रॉक वाले कुर्ते की सही तरीके से फिटिंग कैसे करते हैं। दोस्तों कई बार मेरे पास में कमेंट आता है और कमेंट में लिखते हैं मुझे मेरे सब्सक्राइबर कि सर जब कभी हम फ्रॉक वाले कुर्ते की फिटिंग करते हैं तो फिटिंग प्रॉपर नहीं हो पाती। तो मेरे पास में कुर्ता है, मेरी भाभी जी का कुर्ता है, तो इसकी मैं आपको फिटिंग कर कर बताऊँगा। ये देखिएगा, ये फ्रॉक वाला कुर्ता है, पूरा नीचे से बंद है ये और ऊपर से इस तरीके से ये बाजू है, इसकी बाजू इसके अंदर लगी हुई है। सबसे पहले दोस्तों अब करना क्या है, कुर्ती को सबसे पहले आपको उल्टा कर देना इस तरीके से। ये देखिएगा, मैं इसे पूरे को उल्टा कर लेता हूँ इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, ये तो इसका फ्रंट का गला है और ये बैक वाला गला है, ठीक है। इसकी अच्छी तरीके से फिटिंग कैसे करते हैं मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ध्यान रखिएगा हमेशा के लिए। हम जब कभी फ्रॉक वाले कुर्ती की फिटिंग करते हैं तो उसमें सिर्फ सीना और कमर का मेजरमेंट चाहिए होता है, जो हिप का जो मेजरमेंट होता है उसकी आवश्यकता नहीं होती। यानी कि जो हिप का जो मेजरमेंट होता है वहाँ से फिटिंग हम नहीं करते, सीना और कमर से फिटिंग करते हैं इसमें। लेकिन एक जो मेन प्रॉब्लम होती है बिगिनर्स को, वो प्रॉब्लम क्या होती है, जैसे मैं आपको एक आइडिया देता हूँ हल्का सा। मान लो इसका जो कमर का फिटिंग का निशान यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब बिगिनर्स क्या करते हैं, कई बार यहाँ पे फिटिंग का निशान आ रहा है और यहीं से इस तरीके से सिलाई को निकाल देते हैं, जिससे होता है कि इसकी फिटिंग पूरे की बिगड़ जाती है। आपको इस तरीके की सिलाई कभी भी नहीं निकालनी। पहले इसके अंदर मैं आपको निशान लगाना बताऊंगा फिटिंग का कैसे लगाते हैं। ये देखिएगा, ये इसका सीना है, इस तरीके से इसको रखा। सबसे पहले हम लगाएंगे सीने का मेजरमेंट। सीने का जो मेजरमेंट है दोस्तों वो है चौंतीस इंच, यानी कि थर्टी फोर, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जब कभी हम Blouse की फिटिंग करते हैं या कुर्ती की फिटिंग करते हैं तो उसके अंदर हमें तीन इंच की लूजिंग देनी होती है। मैंने मेरी पहले की वीडियोज में भी बताया है, यदि आपको प्रॉपर अच्छी फिटिंग चाहिए तो आपको दो इंच की लूजिंग भी रखनी पड़ेगी, ढाई की भी रखनी पड़ेगी और तीन की भी रखनी पड़ेगी। अगर आपको एकदम परफेक्ट फिटिंग चाहिए तो आप दो इंच की लूजिंग रखिएगा। अब जैसे कपड़ा है मेरे पास में, ये देखिए हल्का सा स्ट्रेच है, यानी कि खिंच रहा है, तो इसके अंदर मैं रखूँगा दो इंच की लूजिंग। यदि कपड़ा बिल्कुल भी खिंचने वाला नहीं होता तो मैं इसके अंदर रखता तीन इंच की लूजिंग। वो आप देखिए जब आप सूट की फिटिंग करोगे कि आपका कपड़ा किस क्वालिटी का है। तो इसके अंदर मैं सिर्फ दो इंच की लूजिंग रखूँगा। अब सीने का जो मेजरमेंट है दोस्तों इसका वो है चौंतीस इंच, यानी कि थर्टी फोर, और दो इसमें मैं प्लस करूँगा तो बनेगा छत्तीस इंच, यानी थर्टी सिक्स। अब छत्तीस इंच का जो हाफ बनेगा दोस्तों वो बनेगा अट्ठारह इंच। अब आपको किस तरीके से करना है, इंच टेप को जस्ट आर्मोल के यहाँ पर रखना है नीचे, बिल्कुल आर्मोल के नीचे भी नहीं रखना आपको, यानी कि एक इंच नीचे रखना है। ये देखिए आर्मोल है, मैं निशान लगा देता हूँ। ये देखिएगा इसका आर्मोल है और ये यहाँ से, तो आपको इंच टेप को इसके एक इंच नीचे रखना है इस तरीके से। ये देखिएगा, आप जो छत्तीस का हाफ बनेगा बनेगा अट्ठारह इंच। आपको इस तरीके से फिटिंग करनी है, देखिएगा इस तरीके से, यानी कि इधर भी बराबर मार्जिन होना चाहिए और इधर भी होना चाहिए। यदि आपको इस तरीके से थोड़ा डिफिकल्ट लगता है फिटिंग करना तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। आप टोटल नापे कितना बन रहा है ये, ये बन रहा है दोस्तों बीस इंच, ठीक है। आपको सिंपल क्या करना है, बिल्कुल सेंटर में दस इंच पर निशान लगाना है इस तरीके से, ठीक है। अब इस निशान से आपको इस तरीके से करना है, इधर रखना है आपको नौ इंच, ये देखिएगा, और नौ इंच रखना है आपको इस तरफ। तो दोस्तों टोटल देखिए बन गया अट्ठारह इंच, ठीक है। ये तो सीने का मेजरमेंट हो गया। मैं इस निशान को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ये देखिए। अब जो कमर का जो दोस्तों हम निशान लगाएंगे वो लगेंगे यहाँ पर, ये देखिए इसमें आपको नज़र आ रहा होगा, ये चोली फिर जुड़ी हुई इसके अंदर। कमर है इसकी दोस्तों वो है तीस इंच। अब तीस में दो प्लस करूँगा तो बनेगा बत्तीस इंच, यानी कि थर्टी टू, और थर्टी टू का जो हाफ बनेगा वो बनेगा सोलह इंच, यानी कि सिक्सटीन इंच। आपको सिंपल क्या करना है, इस तरीके से रखना है और इस तरीके से इंच टेप को रखना है, यानी कि इधर भी मार्जिन बराबर होना चाहिए और इधर भी। अब ये देखिएगा इसका जो मार्जिन है, इस तरफ निशान लगा रहा हूँ मैं और लगा रहा हूँ इस तरफ, ठीक है। अब इन निशानों को मैं इसमें मिला दूंगा, ये देखिए दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये निशान नीचे किस तरीके से लेके जाना है। इस तरीके से कुर्ती को फैला लेना पूरी को, और ये वाला जो निशान है आपको यहाँ से सिलाई लगाते हुए लेके आना है और हल्का हल्का नीचे की तरफ ऐसे डाउन में लेके जाना, हल्का हल्का इस तरीके से, ये देखिएगा इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से लेके जाना है। आपको एकदम से नहीं घुमाना, ऐसे घुमाने से होता है कि यहाँ पर झोला जाता है और पूरी कुर्ती की फिटिंग ख़राब हो जाती है। आपको समझ में आ गया होगा कि निशान बिल्कुल हल्का हल्का डाउन में लेके जाना है और नीचे की तरफ निकाल देना है। तो ये तो इसके फिटिंग के निशान हो गए। अब इसकी जो बाजू है दोस्तों, ये बाजू हल्की सी लूज है, यानी कि इसकी जो फिटिंग है माइनर सी लूज है। तो आपको क्या करना है, ये जो फिटिंग का निशान है यहाँ से निशान को इस तरीके से लगाना है और बाजू में इस तरीके से यहाँ पर निकाल देना है। ये देखिएगा आगे से बाजू ठीक है, सिर्फ यहाँ से हल्की सी लूज है इस तरीके से। सेम आपको इस तरफ करना है, ये देखिएगा इस तरीके से निशान को हल्का हल्का डाउन में लेके जाना है और इधर निकाल देना है, ठीक है दोस्तों। अब मैं निशान तो इसके अंदर लगा दिए हैं, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर सिलाई किस तरीके से लगाएंगे। तो दोस्तों देखिए इस तरीके से आपको सिलाई लगानी है। ये देखिए तो कमर का मेजरमेंट है। अब देखिए मैं सिलाई किस तरीके से निकालूंगा, धीरे धीरे निशान पे इस तरीके से आएगी ये, इस तरीके से। इस तरीके पे जब हम सिलाई लगाते हैं तो होता क्या, जो कुर्ती की जो शेप होती है दोस्तों वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से निकल गई। अब आपको क्या करना है, सेम इस तरफ करना है, ये देखिए।
तो दोस्तों साइडों की सिलाई है मैंने इसके अंदर लगा ली है, यानी कि फिटिंग की सिलाई। अब मैं आपको एक बार इस कुर्ती को सीधा करके दिखा देता हूँ। देखिएगा दोस्तों इसके अंदर एक परसेंट भी झोल नहीं आया। जिस तरीके से हमने सिलाई लगाई है आप भी इसी तरीके से सिलाई लगाना अपने frock wali kurti में, मैं गारंटी दे रहा हूँ झोल एक परसेंट भी नहीं आएगा। ये देखिए, ये इसका फ्रंट वाला गला है और ये बैक का गला है। बैक में इसमें डोरी लगी है ऑलरेडी। ये देखिए दोस्तों, साइडों से मैं आपको दिखाता हूँ, पता भी नहीं लग रहा हमने इसकी फिटिंग भी की है। ये देखिएगा, बिल्कुल फिटिंग की सिलाई में हमने घेरे की सिलाई मिला दी है। और इस तरफ से भी ये देखिएगा, ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल सिलाई में सिलाई मिला दी है, पता भी नहीं लग रहा हमने इसकी फिटिंग की है। ये देखिए दोस्तों, कुर्ती की फिटिंग एकदम एग्जैक्ट हो गई है। सिर्फ इसके अंदर एक काम बाकी रह गया, प्रेस करना। प्रेस करने के बाद ये पहनने लायक हो जाएगी। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही था, छोटी सी video थी कि frock wali kurti ki fitting kaise karte hain. मुझे किसी ने कमेंट किया था तो मेरे पास कुर्ता था ये, तो मैंने सोचा आपको video बनाकर दे दिया जाए। अगर video आपको हमारी पसंद आई है दोस्तों तो आप हमारी video को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। यदि आपको कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.